So hey learners, welcome back. First of all मैं आप लोगों को एक वार्निंग देना चाहूँगा, मैं कोई भी टेलीग्राम चैनल रन नहीं करता। अगर आपको मेरे यूट्यूब चैनल के नेम पर कोई टेलीग्राम चैनल मिलता है, इसका मतलब वो फेक टेलीग्राम चैनल है और मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा ऐसे चैनल्स के चक्कर में ना आए। एंड रिमेंबर वन थिंग, मैं आपसे कभी पैसों का डिमांड नहीं करता। Now coming back to the topic, आज के वीडियो में हम एक कमाल के कैंडलस्टिक पैटर्न के बारे में जानेंगे जिसका नाम है स्पिनिंग टॉप, और समझेंगे हमें कैसे इस पैटर्न के साथ ट्रेड करना है विद बेसिक टू एडवांस। सबसे पहले इसके फॉर्मेशन और लोकेशन को समझते हैं, मतलब ये दिखता कैसा है और चार्ट पर बनता कहाँ है। स्पिनिंग टॉप हमें चार्ट पर कुछ इस प्रकार से दिखता है। इसका बॉडी छोटा होता है और दोनों विक लंबा होता है। अब देखिए, स्पिनिंग टॉप में कलर मैटर नहीं करता, ये रेड भी हो सकता है और ग्रीन भी। मैटर करता है इसका पोजीशन। अगर स्पिनिंग टॉप डाउन ट्रेंड के दौरान बनता है, इसका मतलब अब ये डाउन ट्रेंड यहाँ थम सकता है या यहाँ से रिवर्स हो सकता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग, वॉल्यूम। अगर स्पिनिंग टॉप का वॉल्यूम हाई है तो ये इंडिकेट करता है अब ये डाउन ट्रेंड यहाँ एंड हो सकता है और यहाँ से एक अप ट्रेंड का शुरुआत हो सकता है। नेक्स्ट, अगर स्पिनिंग टॉप अप ट्रेंड के दौरान बनता है विथ हाई वॉल्यूम तो ये इंडिकेट करता है अब ये ट्रेंड यहाँ एंड हो सकता है या ट्रेंड यहाँ से रिवर्स हो सकता है। नाउ अब इसके पीछे का साइकोलॉजी समझिए। ड्यूरिंग अ डाउन ट्रेंड हमें एक स्मॉल बॉडी कैंडल मिलता है जिसका दोनों विक लंबा है। Small body with long wick मतलब इनडिसीजन, मतलब इस कैंडल के फॉर्मेशन के दौरान बुल्स प्राइस को ऊपर लेकर जाते और बेयर्स प्राइस को नीचे लेकर जाते, पर दोनों में कोई डोमिनेट नहीं कर पाता। Then finally closing opening के आसपास होता है जिससे हमें एक स्मॉल बॉडी मिलता है। तो ये high level of indecision show करता है अब ये ट्रेंड चेंज हो सकता है। कौन सा ट्रेंड? स्पिनिंग टॉप के बनने का प्रीवियस ट्रेंड। सो अगर नेक्स्ट कैंडल या फर्दर कैंडल इसके हाई को ब्रेक करता है तो हम यहाँ बाइक कर सकते हैं और अपना स्टॉप लॉस इसके लो के नीचे रखेंगे। सेम अप ट्रेंड के दौरान अगर हमें स्पिनिंग टॉप मिलता है विथ हाई वॉल्यूम तो हम इसके लो ब्रेक पर शॉर्ट कर सकते हैं और इसके हाई के ऊपर स्टॉप लॉस रख सकते हैं। आइए अब कुछ चार्ट्स देखते हैं बेसिक से एडवांस तक, जहां हम एडिशनल प्राइस एक्शन को कंबाइन करके इस सेटअप को और रिलायबल बना सकते हैं। बेसिक चार्ट से शुरू करते हैं। यहाँ देखिए मार्केट डाउन ट्रेंड में है। नेक्स्ट, डाउन ट्रेंड के दौरान यहाँ हमें एक स्पिनिंग टॉप मिलता है। नाउ अब हम कंफर्मेशन के लिए वॉल्यूम का यूज़ करेंगे। अगर इस कैंडल का वॉल्यूम हाई है तो हम इसे स्पिनिंग टॉप कंसिडर करेंगे। सो यस, इसका वॉल्यूम हाई है। नेक्स्ट, अब हम इसके हाई ब्रेक का वेट करेंगे। अगर एक ग्रीन कैंडल इसके हाई को ब्रेक कर देता है तो हम यहाँ बाई करेंगे और अपना स्टॉप लॉस इसके लो के नीचे रखेंगे।
अगला चार्ट देखते हैं। यहाँ हमें अप ट्रेंड के दौरान एक स्पिनिंग टॉप मिलता है विथ हाई वॉल्यूम। अगेन हमें कलर से कोई मतलब नहीं, ये रेड भी हो सकता है और ग्रीन भी। नेक्स्ट, अब हम इसके लो ब्रेक का वेट करेंगे। अगर नेक्स्ट कैंडल या फर्दर कैंडल इसके लो को ब्रेक करता है तो हम यहाँ शॉर्ट कर सकते हैं। स्टॉप लॉस हम इसके हाई के ऊपर रखेंगे। आइए अब एक एडवांस चार्ट देखते हैं। यहाँ देखिए, ये हमारा सपोर्ट लेवल है। चूंकि प्राइस इस लेवल से रिजेक्ट होकर ऊपर चला जाता है। नेक्स्ट, प्राइस वापस इस लेवल को अप्रोच करता है। नेक्स्ट, यहाँ हमें एक स्पिनिंग टॉप कैंडल मिलता है विथ हाई वॉल्यूम। अब यहाँ एक कॉन्फ्लुएंस फैक्टर सामने आता है। यहाँ हमारे पास सपोर्ट लेवल है जहाँ यूजुअली बायर्स एक्टिव होते हैं और साथ ही साथ यहाँ हमारे पास एक स्पिनिंग टॉप भी है जो हमें बताता है अब ये ट्रेंड यहाँ से चेंज हो सकता है। और साथ ही साथ प्राइस इस लेवल के साथ रिएक्ट करता है जो हम कैंडल के विक को देखकर पता लगा सकते हैं। तो यहाँ एक हाई प्रोबेबिलिटी है कि प्राइस यहाँ से ऊपर जा सकता है। नेक्स्ट, अगर कोई ग्रीन कैंडल इसके हाई को ब्रेक करता है तो हम यहाँ बाई कर सकते हैं और इसके लो के नीचे ये सपोर्ट लेवल के नीचे अपना स्टॉप लॉस प्लेस कर सकते हैं। अगला एग्जाम्पल देखते हैं। यहाँ देखिए, ये हमारा रेजिस्टेंस है। नेक्स्ट, प्राइस वापस इस लेवल को अप्रोच करता है और यहाँ एक स्पिनिंग टॉप फॉर्म करता है विथ हाई वॉल्यूम। यहाँ भी एक कॉन्फ्लुएंस फैक्टर है। यहाँ हमारे पास एक रेजिस्टेंस लेवल है और हम सभी को पता है रेजिस्टेंस के पास सेलर्स एक्टिव होते हैं जो प्राइस को नीचे ले जा सकते हैं। और साथ ही साथ यहाँ स्पिनिंग टॉप भी है विथ हाई वॉल्यूम जो इनडिसीजन शो करता है और प्राइस इस लेवल के साथ रिएक्ट भी करता है जो हम विक को देखकर पता लगा सकते हैं। सो अगर फर्दर रेड कैंडल इसके लो को ब्रेक करता है तो हम यहाँ शॉर्ट कर सकते हैं और अपना स्टॉप लॉस यहाँ कहीं प्लेस कर सकते हैं। एक और एग्जाम्पल देखते हैं। यहाँ देखिए, डाउन ट्रेंड के दौरान हमें एक स्पिनिंग टॉप मिलता है जिसका वॉल्यूम भी हाई है, पर इस केस में मार्केट डायरेक्ट ऊपर नहीं जाता, मार्केट यहाँ साइडवेज हो जाता है, फिर यहाँ एक और स्पिनिंग टॉप बनता है और फिर मार्केट ऊपर जाता है। तो स्पिनिंग टॉप से ये तो कंफर्म है मार्केट अब और अपने ट्रेंड को कंटिन्यू नहीं करेगा। तो इस बेसिस पर आप अलर्ट हो सकते हो। अगर आप पहले से ट्रेड में एंटर हो तो आप एग्जिट को प्लान कर सकते हो। आइए कुछ और एग्जाम्पल देखते हैं। यहाँ देखिए, यहाँ डाउन ट्रेंड के दौरान एक स्पिनिंग टॉप देखने को मिलता है विथ हाई वॉल्यूम। नेक्स्ट, यहाँ चार्ट पर आर एस आई इंडिकेटर भी अप्लाइड है। नाउ यहाँ देखिए, यहाँ हमें आर एस आई और प्राइस के बीच डाइवर्जेंस देखने को मिलता है। ये एक बुलिश डाइवर्जेंस है, मतलब आर एस आई हमें इंडिकेट कर रहा है अब ये डाउन मूव वीक हो चुका है, अब ट्रेंड यहाँ से चेंज हो सकता है। और साथ ही साथ स्पिनिंग टॉप पैटर्न भी है। सो अगेन ये हमारे लिए एक फर्दर कंफर्मेशन का काम करता है। अगर नेक्स्ट कोई ग्रीन कैंडल इसके हाई को ब्रेक करता है तो हम यहाँ बाई कर सकते हैं और अपना स्टॉप लॉस यहाँ कहीं प्लेस कर सकते हैं।
सो इस तरह आप स्पिनिंग टॉप का यूज़ करके एक प्रॉफिटेबल ट्रेड ले सकते हो। मैं आपको रिकमेंड करूंगा पहले आप इसे चार्ट पर अच्छे से एनालाइज करिए, फिर अप्लाई करिए। सो होपफुली गाइस आपको इस वीडियो से थोड़ी इन्फॉर्मेशन मिली होगी। अगर आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए best of luck for your stock journey.